इस वक्त की बड़ी खबर बता देते हैं आपको बता दे कि लखीमपूर खिरी हिंसा पर आज इस सुप्रिंग कोर्ट में सुनवाई होने जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर निश्पक्स जांच की मांग के लिए P.I.L. दायर की गई थी तो हिंसा में चार किसान एक पत्रकार समेट कुल दस लोगों की मौत हो गई थी मामले पर अदालत ने खुद संग्यान भी लिया इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रही है लखीमपूर कांट पर आज सुप्रिंग कोर्ट में सुनवाई होनी है निश्पक्स जाज की मांग के लिए पियाएल दायर की गई थी इसको लेकर आज सुनवाई होनी है और आपको बता दे कि लखीमपूर कांट में लगभक दस लोगों की मौत हो गई थी इस हिंसा में चारकिसान एक पत्रकार समय दसलों की मौत होई थी मामले पर अदालत ने खुश संयान लिया था और यहां तक भी सरकार को भी इस मामले में फटकार भी लगाई गई थी साल के 365 दिन 24 घंटे और 7 दिन हर हालात वाक्यात की हर ख़बर की हर दस्तक को देखने के लिए एनबी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और पेस्बुक पेज को करें फॉलो उठाइए रिमोर और जुड़िए एनबी न्यूज के साथ टाटा स्काय चैनल नूमबर 1927 और एर्टेल चैनल नूमबर 356 पर अब एनबी न्यूज जियोटी मोबी आप एर्टेल एक्ट्रीम ओटी इंस्टाग्राम ट्रिटर गूगल प्ले और अप स्टोर पर भी अवेलेबल है एनबी न्यूज आपकी भूलंद आवाज आपकी ब